दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel DK digital cash में। और यहाँ पर दोस्तों Pi network के अंदर जिन लोगों की KYC जो रह रही है, ठीक है, या जिन किसी के पास में टेंटेटिव अप्रूवल जैसा स्टेटस अगर शो हो रहा है, तो उसी के रिगार्डिंग मैं यहाँ पर आप लोगों के साथ में कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ। एंड होपफुली दोस्तों कि जितने भी लोग यहाँ पर अपनी KYC के लिए कंफ्यूज हैं, उन लोगों को यहाँ पर अपने सवालों के जवाब जो है यहाँ पर मिल जाएंगे। और साथ ही साथ दोस्तों आप लोगों को डिफरेंस भी पता चल जाएगा कि टेंटेटिव, टेंटेटिव अप्रूवल जो स्टेटस आप लोगों को दिखाई दे रहा है अपनी KYC स्टेटस के ऊपर या KYC वाले प्लेटफॉर्म के ऊपर, उसमें एक्चुअली क्या डिफरेंस है। यानी कि जो अभी सबसे पहले स्टार्टिंग में जिन लोगों की KYC अप्रूव हुई थी या जिन लोगों की KYC जो है सक्सेसफुली जो है कंप्लीट हो गई थी, उसके बाद में यहाँ पर कुछ लोगों को टेंटेटिव अप्रूवल जैसा स्टेटस जो है शो हो रहा था। तो अभी फ़िलहाल हमारे पास में रिसेंट जो अपडेट है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर टेंटेटिव अप्रूवल जैसा स्टेटस जो है इसकी जो इन्फॉर्मेशन है ये बार बार जो है शेयर की जा रही है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर। तो एक बार मैं यहाँ पर आप सभी लोगों को बोलना चाहूँगा दोस्तों कि अगर आप में से अगर कोई अभी फ़िलहाल ऐसा है जिसने अपनी KYC के लिए अप्लाई नहीं किया है, तो प्लीज़ मेक श्योर दोस्तों कि आपकी KYC जो है उसके लिए आपने जो है यहाँ पर अप्लाई कर रखा हो, क्योंकि अगर आप यहाँ पर KYC के लिए अप्लाई नहीं करते और काफ़ी लंबे समय से यहाँ पर आप pi coin की माइनिंग कर रहे हैं या शॉर्ट समय से भी अगर आप यहाँ पर के वाई, जो है pi coin की माइनिंग कर रहे हैं, तो आपको मैं बताना चाहूँगा KYC जो है वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बिना KYC के आप लोगों को जो pi कॉइन्स हैं वो आपके वॉलेट में रिसीव नहीं होने वाले, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल चलिए मैं यहाँ पर जो अभी मेरे पास में जो इन्फॉर्मेशन है उसको आप लोगों के सामने शेयर करता हूँ और एक्चुअली मैं थोड़ा सा डिफरेंस आप लोगों को बताऊँगा यहाँ पर। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं, बट उससे पहले दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल को लाइक Subscribe आपने नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को लाइक Subscribe बेल आइकन को जरूर प्रेस करके रखें, जिससे कि आप लोगों को आगे भी सभी अपडेट्स और साथ ही साथ क्रिप्टो रिलेटेड नए नए प्रोजेक्ट्स दोस्तों यहाँ पर मिलते रहें। बढ़ते हैं आगे दोस्तों और यहाँ पर बात करते हैं हमारे पास में जो टेंटेटिव अप्रूवल जो स्टेटस जो है यहाँ पर आप लोगों की एप्लीकेशन के ऊपर शो हो रहा है, उसका एक्चुअली यहाँ पर क्या मीनिंग है, क्या रोल है, ठीक। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले जो ऊपर लिखा हुआ आ रहा है, सबसे पहले अगर आप देखें तो यहाँ लिखा है if you have received a tentative approval status it means you have already passed a KYC। यानी कि जब आप अपना पाई ब्राउज़र ओपन करते हैं, वहाँ पर जो पाई प्लेटफॉर्म या आपके पास में जहाँ पर पाई ब्राउज़र के अंदर जितने भी KYC के ऑप्शन जो यहाँ पर आपको दिखाई देता है, जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने अगर आपने यहाँ पर पहले से ही अप्लाई कर रखा होगा KYC के लिए, मान लीजिए दो महीने पहले, छः महीने पहले, ठीक है, तो अगर आपके पास में वहाँ पर इस तरीके से टेंटेटिव अप्रूवल अगर शो होता है तो it means कि आपकी जो KYC है वो ऑलरेडी पास हो चुकी है। तो इसमें आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है और कंटिन्यूसली आप लोग बस अपनी माइनिंग जो है करते रहें और पाई इकोसिस्टम के अंदर अपनी तरफ से कंट्रीब्यूट करते रहें, ठीक है। तो अभी यहाँ पर स्क्रीनशॉट भी है जिसके अंदर, जो कि ऑफिशियली आप लोग इसको समझ सकते हो या ऑफिशियली इसको जो है मान सकते हो अप्रूवल, क्योंकि यहाँ पर लिख कोई भी सकता है, लेकिन जो स्क्रीनशॉट जो कि एप्लीकेशंस या फिर जो
Pi network का जो पूरा मेन ऑफिशियल प्लेटफॉर्म है, अगर वहाँ से हमें कुछ लिखा हुआ मिलता है तो वो हंड्रेड परसेंट जो है वो ऑफिशियल माना जाएगा, ठीक है। तो अभी देखिए यहाँ पर इस स्क्रीनशॉट के अंदर आप लोग देख सकते हो योर एप्लीकेशन स्टेटस कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, यानी कि अगर आपने जब KYC कंप्लीट कर रखी होगी तो आपका KYC स्टेटस पे कुछ इसी तरीके का इंटरफेस जो है शो होगा, पर्पल कलर में, और इसके बाद में ऑरेंज कलर में ये हाईलाइट हो रखा होगा, जिसमें लिखा हुआ है कि congratulation you have pass the decentralised validation step of the special KYC in your region, more examinations are necessary before migration to mainnet, ठीक है। तो यहाँ पर लास्ट लाइन जो लिखी हुई है कि more examination are necessary before migration to mainnet. अब क्योंकि ये टेंटेटिव अप्रूवल जो है डिफरेंट तरीके का जो है यहाँ पर KYC स्टेटस पहली बार शो होना शुरू हुआ है, तो जो इन्होंने यहाँ पर लास्ट लाइन लिखी है, अब ये किस तरीके से इम्प्लीमेंट होगी ये आने वाले समय में पता चलेगा। लेकिन फ़िलहाल के लिए आप ये मान सकते हो कि भाई आपकी जो KYC है वो अप्रूव्ड हो चुकी है। और इन केस यहाँ पर आगे चल करके अगर ये कुछ इम्प्लीमेंट करते हैं एक्स्ट्रा जो है यहाँ पर वेरिफिकेशन करने के लिए, तो उसमें जहाँ तक मुझे उम्मीद है हो सकता है कि वो फेस वेरिफिकेशन हो या फिर सेम डॉक्यूमेंट्स के लिए जो है यहाँ पर प्रोसेस करना हो। बट डॉक्यूमेंट का जो प्रोसेस है वो मुझे मुश्किल लगता है, मे बी के फेस वेरिफिकेशन जैसा कोई कॉन्सेप्ट यहाँ पर दोबारा से आए। बट एनीवेज यहाँ पर देखिए और आगे क्या लिखा है वो भी थोड़ा सा हम लोग पढ़ लेते हैं। So the special KYC help initiate the mass KYC process in your region while protecting the integrity of the network given many reports of policy validations here. You went through this special KYC process that allow you to submit your KYC application and get your ID documents verified by decentralized validators like other region. However, additional examination will be performed other the decentralized KYC approval before your migration to mainnet. So the additional examination will depend on the majority of pioneers in your region. तो यहाँ पर जो आप लोगों की KYC है वो इसके ऊपर डिपेंड करेगी, जो एडिशनल एग्जाम, जो एडिशनल यहाँ पर आप लोगों को ऑप्शन मिलेगा KYC करने के लिए इन फ्यूचर। सो वो एक्चुअली ये इस तरह की KYC आप, आपका जो रीजन है, आपका जो एरिया है, ठीक है, उसके अंदर कितने लोगों जो है यहाँ पर KYC के लिए अप्लाई किया है, ठीक है, कितने वैलिडेटर्स हैं, ये इन सभी फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है। बट फिलहाल आप लोगों के लिए समझना बस इतना जो है आसान रहेगा कि भाई आपकी जो KYC यहाँ पर अप्रूवल हो चुकी है और आपको नेक्स्ट अप्रूवल के लिए बस इंतज़ार भी नहीं, आप लोग अपने सिंपल माइनिंग करते रहिए, कभी भी आपके पास में जो है ये अपडेट जो है वो आ जाएगी कि भाई आप लोगों को एडिशनल जो है एग्जामिनेशन यहाँ पर देना है, ठीक है। सो इतना ही दोस्तों इस वीडियो के अंदर। बाकी किसी और की कोई भी प्रॉब्लम हो KYC के रिगार्डिंग या अकाउंट के रिगार्डिंग, आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। बाकी फिलहाल आगे सभी अपडेट्स के लिए चैनल को लाइक Subscribe करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर दोस्तों। अभी फिलहाल इस वीडियो के अंदर इतना ही। तब तक के लिए दोस्तों good bye, take care and have a good day.